हाय एवरीवन, स्वागत है आपका Learning Group चैनल पे। आज है 27 मार्च और 27 मार्च से रिलेटेड जो भी करंट अफेयर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इस वीडियो की पीडीएफ आपको हमारे telegram group में मिल जाएगी। telegram group का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी प्रोवाइड करवा दिया है। वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहें और अपने करंट अफेयर के नॉलेज को बिल्डअप करें। फर्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार ने किस देश से भारतीयों को निकालने के लिए ऑपरेशन इंद्रावती शुरू किया है? ऑपरेशन इंद्रावती जो है वो हैती देश से संबंधित है। हैती देश से भारतीयों को निकालने के लिए भारत सरकार ने हाल ही में ऑपरेशन इंद्रावती जो है वो शुरू किया है। अब कंट्री हमारे पास हैती आया है तो इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। कैपिटल क्या है हैती की? पोर्ट ऊ प्रिंस जो है वो हैती की कैपिटल है। करेंसी की बात करें तो हैतियन गॉड जो है वो करेंसी है हैती कंट्री की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रूस में भारत के नए राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? रूस में अब भारत के राजदूत होंगे विनय कुमार। ए ऑप्शन जो है इसका करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वर्ल्ड हैप्पीनेस 2024 के अनुसार दुनिया का सबसे खुशहाल देश कौन सा है? वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स जो है 2024 जारी हो चुका है और इसके अनुसार जो है सबसे खुशहाल देश है फिनलैंड। फिनलैंड इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी। अब फिनलैंड जो है फर्स्ट नंबर पे आया है, सेकंड नंबर पे आया है डेनमार्क और थर्ड नंबर पे आया है आइसलैंड। तो फर्स्ट थ्री जो है कंट्रीज़ आपको पता होनी चाहिए। फिनलैंड जो है फर्स्ट पोजीशन पे है, सबसे खुशहाल देश जो है फिनलैंड है। फिनलैंड की बात करें तो फिनलैंड की कैपिटल है हेलसिंकी और इसकी करेंसी है यूरो। अब हमें ये भी पता होना चाहिए कि इस इंडेक्स में हमारे देश भारत का कौन सा स्थान है। तो इंडिया का जो है वन ट्वेंटी सिक्स्थ प्लेस है, इंडिया का वन ट्वेंटी सिक्स प्लेस है और कितनी कंट्रीज़ जो है टोटल इसमें पार्टिसिपेट हुई थी 143। तो ये रैंकिंग आपको पता होनी चाहिए। रिलेटेड क्वेश्चन जो है अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब फिनलैंड जो है सात सालों से लगातार इस इंडेक्स में टॉप पे है, ये भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसरो ने गगनयान चालक दल की सहायता के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया है? तो हाल ही में इसरो ने सखी ऐप जो है लॉन्च किया है। क्यों? क्योंकि गगनयान चालक जो है उनकी सहायता के लिए। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा। अगला प्रश्न देखिए, हाल ही में किस राज्य में डोल पूर्णिमा का उत्सव मनाया गया? डोल पूर्णिमा का उत्सव जो है हाल ही में पश्चिम बंगाल में मनाया गया। सी जो है इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। पश्चिम बंगाल से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करें तो फर्स्ट पॉइंट हमारे पास ये आता है कि पश्चिम बंगाल ने हाल ही में पोइला बैसाख को अपना राज्य दिवस बनाने की घोषणा की है और बांग्लार माटी बांग्लार जल को अपना राज्य गीत घोषित किया है। अब पोंगलाई बैसाख जो है ये पश्चिम बंगाल ने 15 अप्रैल को मनाने का निर्णय किया है। तो 15 अप्रैल को जो है पश्चिम बंगाल का राज्य दिवस होगा। पश्चिम बंगाल के शांति निकेतन को यूनेस्को ने अपनी विश्व धरोहर सूची में शामिल कर लिया है। ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट थे जो आपको पता होने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एस एंड पी ग्लोबल ने फाइनेंशियल ईयर 2025 में भारत की जीडीपी वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? तो एस एंड पी ग्लोबल ने 2025 में भारत की जीडीपी 6.8 परसेंट रहने का अनुमान लगाया है। डी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, हाल ही में भारतीय सेना ने किस देश की सीमा पर आईडीडी एंड आईएस सिस्टम तैनात किए हैं? तो ये चाइना की सीमा पर तैनात किए गए हैं आईडीडी और IS system. IDD and IS system की फुल फॉर्म है integrated drone detection and interdiction system. इनकी कैपेसिटी की बात करें तो ड्रोन डिटेक्शन कैपेसिटी जो है फाइव से एट किलोमीटर है और ड्रोन को जैम करने की जो रेडियस है वो टू टू फाइव किलोमीटर है। ये क्राफ्ट किया है डीआरडीओ द्वारा, डीआरडीओ और भारत इलेक्ट्रॉनिक्स। डीआरडीओ की फुल फॉर्म क्या होती है? Defence research and development organisation. तो ये कुछ पॉइंट हैं जो आपको पता होने चाहिए और हाल ही में ये चाइना की सीमा पर तैनात किए गए हैं। नेक्स्ट देखिए, देश का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र कहाँ पे है, किस राज्य में ये मतदान केंद्र पड़ता है? अक्सर ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो ये हिमाचल प्रदेश में पड़ता है। हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति जिले में सबसे ऊंचा मतदान केंद्र है। कई बार पर्टिकुलर प्लेस भी पूछ सकते हैं। तो यहाँ पे ताशीगंग जो है प्लेस, ताशीगंग, ये लाहौल स्पीति में सबसे ऊंचा मतदान केंद्र है। देखिए, हाल ही में चुनाव आयोग द्वारा मिशन 414 किस राज्य में शुरू किया गया है? ये मिशन 414 जो है हिमाचल प्रदेश में शुरू किया गया है। हिमाचल प्रदेश में जिन मतदान केंद्रों में मतदान मतदान प्रतिशत 60 से कम थी, वहाँ पे ये मिशन चालू किया गया है चुनाव आयोग द्वारा। ये कितने मतदान केंद्र थे? 414 मतदान केंद्र थे, जहाँ पे मतदान जो है वो पिछले आम चुनाव में 60 प्रतिशत से कम हुआ है और इन्हीं 414 मतदान केंद्रों में प्रतिशतता को बढ़ाने के लिए ये मिशन 414 जो है वो शुरू किया गया है। आई होप ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। Thanks for watching.